अस्सलाम वालेकुम जी, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? मेरे चैनल में आप सबको खुशामदीद और दुआ है कि सब बिल्कुल खैरियत से हों। तो अभी मैं आई हूँ टेरेस में, मुझे ना बच्चों का यूनिफॉर्म वॉश करना था। तो हफ़्ते वाले दिन ना वैसे मैं बच्चों का यूनिफॉर्म वॉश करके रख लेती हूँ, लेकिन मेरी हेल्पर आई नहीं तो उस दिन ना सारा काम मुझे ही करना था। और आज ना मैं आपके साथ संडे का vlog ही शेयर कर रही हूँ। तो इस वक्त मैं टेरेस में आई थी, धूप ढल चुकी थी तो मैंने कहा जाके ना मशीन लगा लेती हूँ। और ना मैंने ना न्यू washing मशीन मंगवाई है, बिल्कुल छोटी हायर की, तो एट के जी की है ये washing मशीन। तो मैंने ये इसलिए मंगवाई थी क्योंकि ऑटोमेटिक washing मशीन में ना बच्चों का यूनिफॉर्म और बच्चों के कपड़े साफ़ नहीं होते, और वैसे भी ना टॉवल्स वगैरह मैं कपड़ों के साथ नहीं डालती, तो इनको ना मैं सेपरेटली वॉश किया करती हूँ। तो इसलिए फिर मुझे मशीन मंगवाना पड़ी, क्योंकि बाद में ना मशीन से निकलने के बाद भी ना बच्चों का यूनिफॉर्म, कफ, कॉलर सब कुछ गंदा होता था, तो मुझे ना अच्छा नहीं लगता था। फिर बाद में ना ब्रश लगाना पड़ता था, किसी वक्त मैं लगा लेती थी, और कभी अगर रात के टाइम पे मैं कपड़ों को वॉश करती थी ना तो फिर मैं उसी तरह से ही डाल देती थी। तो जब बच्चे फिर स्कूल पहन के जाते थे उस वक्त प्रेस करते हुए मैं देखती थी, मैं कहती थी यूनिफॉर्म तो साफ़ हुआ नहीं है। तो बस ना ऑटोमेटिक washing मशीन जो है ना उसका बस शोशा ही है, वो कपड़े अच्छी तरह से वैसे साफ़ नहीं करती हैं। इसलिए ये छोटी washing मशीन मैंने मंगवाई है क्योंकि बच्चों का यूनिफॉर्म, टॉवल्स वगैरह जो गंदे कपड़े ज़्यादा होंगे तो वो मैं इसी में ही धोया करूँगी। तो अभी ना इसको मैंने ओपन वैसे कर लिया हुआ है, दो तीन दिन पहले का ही किया था, और मैंने ना एक दफ़ा लगा के तो बच्चों का यूनिफॉर्म भी वॉश करके देखा था इसको चेक करने के लिए। तो दराज से ही मैंने ये मंगवाई थी, और ये ना एट के जी की छोटी सी washing मशीन है, बिल्कुल स्मॉल साइज़ की, और ये थर्टी टू थाउजेंड में आई है। तो देखिए किस कदर ज़्यादा महंगाई हुई हुई है। हालांकि जो मेरी पिछली washing मशीन थी ना वो इससे डबल साइज़ की थी, और वो मेरे ख़्याल में मैंने सिक्सटीन थाउजेंड की ली थी, और लेकिन वो ली काफ़ी अर्सा पहले की थी। मैं अपने हस्बैंड के साथ ना लास्ट टाइम वही चीज़ लेके आई थी, तो तकरीबन सात साल मैंने उसको इस्तेमाल किया। और अब ना वो washing मशीन मैंने अपनी हेल्पर को दे दी थी। मैंने कहा चलो मैंने तो ले ली है ऑटोमेटिक washing मशीन, तो अब उसी में ही कपड़े वॉश किया करूँगी। लेकिन ना फिर अब जाके पता चला है यूज़ करने के बाद कि उसके वैसे फ़ायदा तो ये है कि नितारने नहीं पड़ते, आपको ड्राई नहीं करना पड़ते कपड़े, तो खुद ब खुद धुल जाते हैं, वॉश हो जाते हैं, खंगाले जाते हैं, सब कुछ हो जाता है। लेकिन बस बच्चों के जो कपड़े होते हैं ना वो उसमें अच्छी तरह से साफ़ नहीं होते। तो ये फिर इसीलिए इस मकसद के लिए ही मैंने ये छोटी मशीन भी मंगवाई थी। मैंने कहा शायद सस्ती मिल जाएगी।
लेकिन ये तो इतनी महंगी आई है ना कि बस ना आजकल चीज़ों की कीमतें देख के ना इंसान वैसे ही परेशान हो जाता है। और कपड़े वॉश करने के लिए ना मैं सर्फ़ को मिक्स किया करती हूँ, यानी कि एक महंगा पैकेट डाल लिया करती हूँ और एक थोड़ा नॉर्मल रेंज का जो पैकेट होता है ना वो डाल के ना दोनों को मिक्स कर लिया करती हूँ। तो वही मैं सर्फ़ ही बना रही थी। और ये देखिए, अब जाके ना मैं अंदर से तो सारे टॉवल्स वगैरह ले आई हूँ और टॉवल्स ना इसी तरह से हम लोग ना अपना अलहदा अलहदा इस्तेमाल करते हैं, कोई एक दूसरे का इस्तेमाल नहीं करता। तो हर दफ़ा ना धुलाई करते हुए ना फिर चार तो तौलिए हमारे होते हैं। तो कपड़ों के साथ मैंने कभी भी नहीं डाले। मैं जब हेल्पर से भी धुलवाया करती थी ना तो तौलिए हमेशा अलहदा ही धुलवाती थी। तो अब ना वो मशीन में तो इकट्ठे कपड़े डालने पड़ते हैं। तो मैं पहले ना चार तौलियों के साथ पहला चक्कर चला लिया करती थी, लेकिन फिर टाइम काफ़ी ज़्यादा उसमें वेस्ट होता है। और देखिए ये ना मैंने पहले भी वैसे चेक की है, चलती ये बड़ी ज़्यादा फास्ट है, लेकिन है बड़ी ज़्यादा हल्की फुल्की। तो कपड़ों के के साथ ना ये भी हिलना शुरू कर देती है। तो मैं देख रही थी, मैंने कहा इसका तो ये वज़न भी कोई नहीं है, हालांकि जितनी इसकी कीमत है ना उसके मुताबिक इसको हैवी होना चाहिए, लेकिन बिल्कुल हल्की फुल्की है। तो अब ना मैं यही सोच रही थी कि दो चार दिन में ना इसका स्टैंड भी ला के ना, जैसे मैंने ऑटोमेटिक washing मशीन के नीचे रखा है तो उसी तरह से इसके नीचे भी रख दूँगी। तो यहाँ पे शेल्टर भी डला हुआ है तो सेफ़ ही रहेंगी, इस साइड पे ही मैं दूसरी भी कर दूँगी। तो ये एक तरह से ना लॉन्ड्री कॉर्नर हमारा बन जाएगा। और आज भी मेरी हेल्पर नहीं आई, वैसे ही आज तो संडे को उनकी छुट्टी होती है, लेकिन कल मैंने ना कॉल करके कहा था, उनके घर मैसेज दिया था कि आप लोगों ने छुट्टी की है तो अब संडे को आ जाना, लेकिन वो फिर भी नहीं आई हैं। तो आज ना फिर बस मैं ना कपड़े तो मैंने लगा दिए थे मशीन में, और बाकी मैं अब यहाँ पे प्लांट्स को पानी भी साथ साथ दे दूँगी, क्योंकि ना कपड़े वॉश करते हुए ना मैंने मोटर भी चलाई थी, तो मोटर चलाई ना तो उस वक्त बड़ा ठंडा पानी आता है, वरना जो टैंकी का पानी होता है ना वो इस वक्त तक बिल्कुल आग की तरह होता है, गर्म हो जाता है, शदीद किस्म का गर्म। तो उसके साथ फिर मैं पानी नहीं देती। और इस वक्त हनान नीचे चला के आया था मोटर, तो मैंने कहा ठंडा ठंडा पानी है, प्लांट्स को भी दे देती हूँ। और देखिए यहाँ पे सारे ही मेरे प्लांट्स ना एकदम मुरझाए पड़े हैं, ढीले हुए हुए हैं, तो आजकल इनका भी कोई हाल नहीं है। और ना मुझे आप लोगों का कमेंट मिला था कि आप हमें अपने प्लांट्स दिखाएं और ये शेड जो यहाँ पे डलवाया है वो दिखाएं। तो एक आधे दिन में ना जब मैं इनको ज़रा प्लांट्स को ठीक कर लूँ तो फिर आपको दिखाऊंगी। अभी फ़िलहाल तो ये आप देख सकते हैं किस तरह से मुरझाए पड़े हैं। और ना जब बच्चे जाते हैं ना स्कूल तो कभी कभार मैं सुबह के टाइम में भी इनको पानी देती हूँ, फिर शाम के टाइम में भी दे देती हूँ दो दफ़ा, किसी दिन ऐसा होता है, लेकिन मोस्टली ना एक टाइम ही मुझसे दिया जाता है। वैसे आजकल ना इनको दो टाइम ही पानी देना चाहिए ताकि ये ना खिले खिले रहें, थोड़े से हरे हरे रहें।
तो चलिए जी, अब मैं आ गई थी अंदर। मैंने टेरेस में उतना ही काम किया। उसके बाद ना मैंने कहा चलो अब ना थोड़ी सी जाके Dusting कर लेते हैं, क्योंकि कल मैंने अच्छी तरह से घर सारा क्लीन किया था, मोप लगाया था, तो आज ना घर साफ़ सुथरा ही था। तो आज हमारा किचन बिल्कुल नीट ही था। मैंने कहा चलो आज छोड़ो, आज <laughs> ये सारा कुछ नहीं करते, सफाई वगैरह तो आज रहने देते हैं, कल आएंगी वो तो कर लेंगी। तो मैं ना बस Dusting ही आज करूँगी। और Dusting एक दफ़ा अच्छे से दिल लगा के कर ली जाए ना तो घर बड़ा अच्छा लगना, साफ़ सुथरा लगना शुरू हो जाता है। और ना ये देखिए, मैंने ना ये प्लांट्स को भी मैं झाड़ रही थी और इसमें से ना इतनी ज़्यादा डस्ट निकली ना, वो आंधी जो उस दिन दो तीन दिन पहले आई थी, तो उसकी डस्ट ना अभी भी किसी किसी चीज़ पे पड़ी हुई है। हालांकि मैंने ना नेक्स्ट डे ही सारा घर अच्छे से, सारे घर की Dusting की थी, लेकिन फिर भी ना कोई ना कोई कोना रह ही जाता है, कोई ना कोई चीज़ रह ही जाती है। तो ये प्लांट आज मैंने झाड़ा ना, आर्टिफिशियल प्लांट, तो इसमें से इतनी ज़्यादा डस्ट निकली, मैंने कहा लो इतनी ज़्यादा डस्ट इसके ऊपर पड़ी हुई है। और बाकी भी चीज़ें मैं साफ़ कर लूँगी। टेबल ज़्यादा यूज़ होती है क्योंकि बाज़ार से भी कोई चीज़ लेके आएँ या खाना पीना भी हो तो इस पे गंद पड़ता ही रहता है। तो चलिए जी, आज मैं बस ना ये अच्छे से Dusting कर रही हूँ। सारे घर की मैंने Dusting ही की। और इस वक्त ना इतनी शदीद मुझे गर्मी लग रही थी ना, हालांकि बाहर से धूप बिल्कुल ख़त्म हो चुकी थी, लेकिन फिर भी ना ये ऊपर का जो हमारा पोर्शन है ना इस तरह तपता है जैसे पता नहीं आग के ऊपर बना हुआ है हमारा पोर्शन। तो बड़ी ज़्यादा शदीद किस्म की यहाँ पे गर्मी होती है। तो सारा दिन बस ये बाहर टीवी लाउंज में तो आने को जी नहीं चाहता क्योंकि यहाँ पे गर्मी ज़्यादा शदीद होती है। रूम फिर भी ठंडा होता है क्योंकि रात में भी एसी चलता है, तो दिन में भी किसी वक्त बच्चे चला लेते हैं, तो रूम ठंडा होता है इसकी निस्बत। तो बस मुर्तज़ा भी नहा के आया है, कह रहा था मुझे शदीद किस्म की गर्मी लग रही है। मैंने कहा जाओ नहा के आओ, नहाओगे तो फ्रेश होगे, वैसे भी ठंडा पानी आ रहा है, तो नहाओ और जाके फ़्रेश हो जाओ। तो बस वो आया है इस वक्त, उसका भी कल पेपर है, तो अरीबा का भी कल पेपर है, फ़र्स्ट पेपर। तो अल्लाह ताला सारे बच्चों को कामयाब करे इम्तिहानों में और सारे बच्चे अच्छे नंबरों से पास हो जाएं, आमीन। तो अब मैं आई थी किचन में, मैंने कहा चलो नूडल्स बनाते हैं। वैसे ही ना मुर्तज़ा ने पकड़ा हुआ था नूडल्स का पैकेट, तो मैंने कहा आप रुको, आप तो इसी तरह से ही बना लोगे, तो मैं ना मैं बनाती हूँ। तो मैंने ना थोड़ा सा चिकन निकाल के रखा हुआ था, मैं यही सोच रही थी कि बना लूँगी आज पास्ता बना लूँगी। तो मैंने इसलिए ना फिर चिकन की यखनी निकालने के लिए ना इसको रख दिया। इसको डीफ्रोस्ट मैंने नहीं किया था, बस इसी तरह से ना पानी में डाल के रख दिया और अभी ही मैं इसे खोल रही थी। तो जब भी मैं चिकन लेके आया करती हूँ ना, इसमें से गर्दनें, विंग्स और इंजर पिंजर जो होता है ना सारा निकाल के लहदा से पैकेट बना लिया करती हूँ। फिर वो पैकेट ना या तो फिर मैं दालों वगैरह में इस्तेमाल करती हूँ या फिर उसके चावल बना लिया करती हूँ। तो आज भी ना मैंने वही पैकेट निकाला था।
और अब ना मैंने इसमें सोया सॉस, चिली सॉस और थोड़ा सा सिरका ऐड कर दिया है। तो नमक मैंने इसमें डाला हुआ था पहले चिकन को बॉयल करने के लिए। और ये देखिए ये नूडल्स के पैकेट पड़े हुए हैं, तो इसमें से ना जो मसाले वाला पैकेट होता है ना वो निकाल के ना मैं इसमें डाल दूँगी। अलहदा से मिर्च मैं नहीं डालूँगी, तो इसमें जितना मसाला होता है ना वही इनफ हो जाता है। वरना अगर सेपरेटली डालो ना, मुझे वैसे अच्छा लगता है थोड़ा सा ना करारा करारा, तो बच्चे ना फिर उनको ज़्यादा मिर्चें लगती हैं। तो आज मैंने फिर नहीं डाला था, इसमें से जो मसाला निकला तो वही इनफ हो गया था। तो तीन पैकेट मैं नूडल्स के बनाने लगी थी, फिर ना एकदम से मुझे ख्याल आया कि ये ना थोड़े हो जाएंगे, क्योंकि आज ना ये डिनर ही समझ लीजिए, शाम के टाइम में ही हम लोग ये बना रहे थे। तो मैं तो यही बस मेरा यही डिनर होगा, बच्चों ने अगर कुछ खाना होगा तो वो फिर खा लेंगे। कुछ हमारे पास चावल भी पहले के पड़े हुए हैं, तो चिकन वाले चावल मैंने बनाए थे वो पड़े हुए हैं, तो बच्चे वो खा लेंगे अगर दोबारा से उन्होंने खाना होगा। तो मैं तो यही डिनर के तौर पे खाऊंगी। तो मैंने ना इसमें फिर थोड़े से ना मैकरोनी और ये मेरे पास पड़ी हुई थी स्पैगेटी, तो इसको ना बॉयल करने के लिए रख दिया। मैंने कहा चलो ये भी साथ में शामिल कर दूँगी, खाने में अच्छी भी लगेगी और साथ में ना ज़्यादा भी हो जाएंगे नूडल्स। और मैकरोनी ना मुझे वैसे ही बड़ी ज़्यादा पसंद है, तो मैं जब भी घर का लेके आती हूँ ना सौदा सल, तो साथ में मैकरोनी का पैकेट लाजमी लेके आया करती हूँ, मुझे इतनी ज़्यादा पसंद है और मेरे बच्चे भी ना बड़ा खुश होकर शौक़ से खाते हैं। और ये देखिए ये शिमला मिर्च और गाजरें जो मैंने रमज़ान प्रेपरेशन के दौरान काट के फ्रीज़ की थी ना, जो मैंने आपके साथ भी शेयर की हुई हैं। तो ये देखिए ये काट के रखने का ये फ़ायदा होता है कि अगर उस वक़्त वैसे ही फ्रिज में पड़ी रहती तो दो तीन दिन में शिमला मिर्च ने तो बिल्कुल नरम पड़ जाना था, गल जाना था, तो वेस्ट ही जाना था। और ये जो गाजरें हैं, तो गाजरें आजकल इस तरह की कहाँ लाल लाल मिलती हैं, आजकल तो सीज़न ही नहीं रहा गाजरों का, तो तब की रखी हुई थी ना, अब फ़ायदा हो गया, इस्तेमाल होने लगी हैं। तो मैं फ्रीज़र से निकाल के लाई हूँ और थोड़ी सी ही मैंने निकाली है इसमें डालने के लिए। बच्चों को अच्छी नहीं लगती नूडल्स में और पास्ते वगैरह में वो सब्ज़ियाँ पसंद नहीं करते, तो मैंने बिल्कुल ना मामूली सी ही थोड़ी सी डाली है। मैंने कहा चलो एक दो आ जाएंगी बच्चों के प्लेट में, तो हो सकता है वो खा भी ले। और यहाँ पे चिकन भी हो गया था, तो अब बस ना चिकन को मैं देख ही रही थी, मैंने कहा थोड़ा सा नरम होता है तो फिर ही ना इसमें मैं नूडल्स डालूँगी। और इसी तरह से ना पैकेट्स में से निकाल के तो नूडल्स मैं चिकन में ऐड कर दूँगी। पानी इसमें जो है ना तो उसी में ही ये खुल भी जाएंगे और नरम भी हो जाएंगे। इनको तो पकते हुए दो तीन मिनट ही मैक्सिमम लगते हैं, तो बस इनको ना मैं दम पे ही रखूँगी। उतनी देर में ना वो पास्ता बॉयल हो रहा था, तो मैं यही चेक करने लगी थी कि ये अगर बॉयल हुआ है तो इसको भी मैं साथ उसमें शामिल कर दूँ। तो बस ये भी हो गया है, ज़रा सी इसमें ना मामूली सी कसर थी, तो मैंने कहा चलो थोड़ा सा और हो जाए। उतनी देर ना मैं उसको भी देखूँगी साथ साथ ही कि वो नूडल्स खुले हैं कि नहीं, क्योंकि साथ ना फिर मैंने गाजरें भी और शिमला मिर्च शामिल करनी है। पहले मैंने नहीं डाली थी क्योंकि अगर पहले ही मैं सब्ज़ियाँ डाल देती ना तो उन्होंने ना बिल्कुल नरम पड़ जाना था, तो लीची लीची जैसी होती है ना वैसे हो जाती हैं। तो मुझे ना वैसे क्रंची क्रंची ज़रा सब्ज़ियाँ अच्छी लगती हैं, तो इसलिए मैंने नूडल्स को पहले गला लिया है। मैंने कहा कि ये ज़रा हो जाए नरम तो बस ना बिल्कुल दम में मैं इनको थोड़ी देर के लिए रखूँगी। तो दोनों चीज़ें मैंने इकट्ठी ही ऐड की हैं बिल्कुल लास्ट में ही। और अब साथ में ना बॉयल किया हुआ पास्ता भी ऐड कर दूँगी, मैकरूनी और जो मैंने स्पैगेटी बॉयल की थी तो वो भी है इसमें साथ ही ऐड कर दूँगी। और फिर इसको ना मैंने दम पे रख देना है। तो झटपट ये रेसिपी है, तो ये ना हम लोगों को बड़ा ज़्यादा पसंद है, मुझे खुद बड़ा अच्छा लगता है। अगर कभी मैं ना भी खाऊँ ना रात का खाना तो मैं ये बना लिया करती हूँ और बच्चों को भी ये बड़ा अच्छा लगता है। उनको तो वैसे ही ना सब बच्चों को ही नूडल्स पास्ता इस तरह की चीज़ें अच्छी ही लगती हैं। तो इसमें थोड़ी सी केचप डाली है मैंने फ्लेवर के लिए और मज़ेदार सी हमारी तैयार हो गई है। मैकरोनी, नूडल्स, स्पैगेटी सब कुछ मतंजन बन गया है ये। <laughs> तो सब चीज़ें ही इसमें ऐड हैं, चिकन भी सब कुछ ही ऐड है इसमें। तो चलिए जी मिक्स करते हैं और अब आपको फाइनल लुक दिखाते हैं। तो देखिए जी कैसा लगा है, देख के बताइएगा ज़रूर कि आपको कैसा लगा। वैसे इसी तरह की ना मैं तो झटपट रेसिपी कोई प्रॉपर तरीके से भी बना लेती हूँ, लेकिन ना जिस तरह जिस वक्त जिस तरह की रेसिपी अच्छी लगे ना फटाफट सी, तो वैसा ही मैं वैसी ही कुकिंग करती हूँ, जल्दी जल्दी से खाने बना लेती हूँ। तो देखिए अच्छे लगा था और देखने में भी अच्छा था और ना खाने में भी बड़ी मज़ेदार हुई थी। वैसे बड़ा ज़्यादा मज़ा आया है। ये हमने ना शाम के वक्त में खाई हैं, तो बस छः सात बजे के करीब हमने इस वक्त ही सात बजे के करीब ये खा लिया था। आठ बजे तक मैक्सिमम हम लोग अपना डिनर कर लेते हैं, तो आज ना सात बजे ही करके हम लोग तो फ्री हो गए हैं। तो चलिए जी यहीं तक था मेरा आज का vlog. आपसे मैं लेती हूँ इजाज़त, मिलती हूँ नए vlog के साथ। खुश रहिए जी, आबाद रहिए, अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।